गुड मॉर्निंग स्टूडेंट, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने channel geography with Munish Nain पर। हम 11th class geography का फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे हैं, महासागरों और महाद्वीपों का वितरण। इसके फर्स्ट पार्ट में हमने पढ़ी थी Continental Drift Theory, महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत। तो जो वैगनर महोदय थे उसने महाद्वीपों के विस्थापन के दो कारण बताए थे। पहला था आपका पोलर या ध्रुवीय फ्लिंग बल, दूसरा था ज्वारीय बल, कि इन दोनों बलों के कारण ही आपके महाद्वीपों का विस्थापन हुआ है। लेकिन उनके समकालीन जो भी भूगोलवेत्ता थे, जो भी वैज्ञानिक थे, उन सभी ने इन दोनों बलों के कारण महाद्वीपों के विस्थापन होने की बात को नकार दिया था। तो उसके बाद महाद्वीपों का विस्थापन किस कारण से हुआ है, इसको सिद्ध करने के लिए आर्थर होम्स नामक एक भूगोलवेत्ता थे, उन्होंने अपनी एक थ्योरी प्रस्तुत की और उसी थ्योरी को कहा जाता है संवहन धारा सिद्धांत। चलिए पढ़ते हैं संवहन धारा सिद्धांत, convectional current theory, कि यह सिद्धांत उन प्रवाह बलों की व्याख्या प्रस्तुत करने का प्रयास था जिसके आधार पर समकालीन वैज्ञानिकों ने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत को नकार दिया था। तो 1928-29 में भूगर्भ शास्त्री जियोलॉजिस्ट था आर्थर होम्स ने मेंटल भाग में संवहन धाराओं की संभावना को व्यक्त किया कि जो आपकी अर्थ है उसको मुख्यतः तीन पार्ट में हमने डिवाइड किया था। ऊपर वाला था क्रस्ट, बीच वाला मेंटल और सेंटर वाला था कोर। तो जो क्रस्ट, जो आपका स्थलमंडल बना हुआ है, लिथोस्फीयर है, जिसके ऊपर आपके महाद्वीप और महासागर पाए जाते हैं, उसके नीचे वाला भाग कहलाता है मेंटल। तो इन्होंने कहा था कि मेंटल में कन्वेक्शनल सेल बनते हैं और उन्हीं कन्वेक्शनल सेल के कारण ही आपके महाद्वीप और महासागरीय प्लेटें मूव करती हैं। तो इन धाराओं की उत्पत्ति, जो कन्वेक्शनल सेल हैं, जो कन्वेक्शनल धाराएं हैं, संवहन धाराएं, इनकी उत्पत्ति होती है रेडियो एक्टिव तत्वों से उत्पन्न ताप में भिन्नता के कारण, कि जो मेंटल के अपर पार्ट है उसमें रेडियो एक्टिव पदार्थ पाए जाते हैं और उनके जब तापमान, रेडियो एक्टिव पदार्थों से जो तापमान उत्पन्न होता है उसमें भिन्नता पाई जाती है। और दूसरा, वहाँ पर जो भी रेजिड्यूल्स एनर्जी, अवशिष्ट ताप पाया जाता है, उसके कारण भी इस भाग में टेम्परेचर इतना ज़्यादा बढ़ जाता है कि चट्टानें पिघल जाती हैं और पिघलने के बाद वो क्या करने लग जाती हैं, कन्वेक्शनल मूव करने लग जाती है, कि एक सेल के रूप में मूव करने लग जाती हैं। तो आर्थर होम्स के अनुसार इस प्रकार की धाराओं का तंत्र पूरे मेंटल भाग में विद्यमान है। तो आर्थर होम्स ने बताया कि जो स्थलमंडल के नीचे मेंटल के अंदर कन्वेक्शनल सेल बनते हैं, कि जो आपका ऊपर वाली पार्ट है, ये जो ये ऊपर वाली परत है, ये वाली, इसे कहा जाता है आपका लिथोस्फीयर। ये है आपका लिथोस्फीयर, स्थलमंडल। तो स्थलमंडल के नीचे यहाँ कोर तक, ये कोर वाला पार्ट है, तो ये बीच वाला पार्ट रह गया जो यहाँ से लेकर यहाँ तक का, इस वाले पार्ट के अंदर ये कन्वेक्शनल सेल बनते हैं। और ये कन्वेक्शनल सेल क्या है, पिघली हुई चट्टानें हैं जो एक सेल की तरह मूव करना शुरू कर देती हैं आपका। तो देखिए जो ये कन्वेक्शनल सेल हैं इनकी दो पोजीशन होती हैं। एक तो होता है इनका राइजिंग लिम्ब की ऊपर उठता हुआ हिस्सा होता है, दूसरा होता है इनका डिसेंडिंग लिम्ब, नीचे बैठता हुआ हिस्सा होता है। कि देखिए जहाँ पर इन सेल की राइजिंग लिम्ब इकट्ठा हो रही होती है तो जो राइजिंग लिम्ब क्या करती है, उस भाग के ऊपर जो स्थित क्रस्ट है, जो लिथोस्फीयर का भाग है, उसके ऊपर इतना ज़्यादा फोर्स डालती हैं और प्रेशर डालती हैं कि क्रस्ट के उस भाग को तोड़ देती हैं। देखिए जैसे यहाँ से कन्वेक्शन सेल ऊपर की तरफ उठ रहे हैं, ये इस तरफ से उठ रही है, ये इस तरफ से उठ रही है, ऊपर जाने के बाद ये इस तरफ मूव कर रही है, ये इस तरफ मूव कर रही है, तो दोनों क्या है, अपोजिट डायरेक्शन में मूव कर रही हैं। तो जो इस साइड वाली मूव कर रही हैं ये क्या करेंगी, ये जो क्रस्ट है इसको इस तरफ खींचेगी, जो इस साइड जा रही है ये क्या करेंगी, क्रस्ट को इस तरफ खींचेंगी, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में खींच रही हैं। तो इतना ज़्यादा प्रेशर और फोर्स लगती है तो क्या होता है, जो बीच में से क्रस्ट क्या हो जाती है, यहाँ से टूट जाती है। तो जहाँ पर भी इनका ऊपर उठता हुआ भाग होता है, राइजिंग लिम्ब होता है, तो वहाँ पर क्या कर देंगे, ये ऊपर वाली जो क्रस्ट है उसको तोड़ देती हैं। तो इसके बाद क्या करती हैं, दोनों अपोजिट डायरेक्शन में जाती हैं, विपरीत दिशा में, ये इस तरफ जाएगी, ये इस तरफ जाती हैं। तो जो ये जा रही हैं, तो ये जो टुकड़ा टूटा है बीच में से, तो ये क्या करेंगी, टूटे हुए अपनी साइड वाले इस टुकड़े को ये इस तरफ ले जाएंगी और इस साइड वाले को इस तरफ अपने साथ साथ आगे की तरफ लेकर जाएंगी। ये तो था इनका राइजिंग लिम्ब कि यहाँ पर इसने तोड़ दिया। अब दूसरे की बात करें, दूसरा होता है डिसेंडिंग लिम्ब कि जहाँ पर ये नीचे की तरफ उतरते हैं। देखिए यहाँ पर क्या है, ये नीचे की तरफ उतर रहा है, यहाँ पर कोई दूसरा आया वो भी नीचे की तरफ उतर रहा है। इसी तरह यहाँ से ये सेल नीचे की तरफ जा रहा है, इस तरफ से कोई दूसरा नीचे की तरफ जा रहा है। अब यहाँ पर तो विपरीत दिशा में थे, तोड़ रहे थे, यहाँ पर क्या हो रहा है कि दो टुकड़े ये इस तरफ लेके आ रहा है और ये इस तरफ लेके आ रहा है। तो जहाँ पर भी कन्वेक्शनल सेल कंप्लीट होता है, अगर वहाँ पर उनकी डिसेंडिंग लिम्ब मिल रही है कि डिसेंडिंग नीचे की तरफ जाने वाली, तो ये जो ऊपर वाली या तो ओसेनिक क्रस्ट हो या कॉन्टिनेंटल क्रस्ट हो, तो क्या करेंगी, उनको एक दूसरे के नज़दीक लाएंगी कि इस साइड वाला इस तरफ खींच रहा है, इस साइड वाला इस तरफ, तो दोनों क्या हो जाएंगी, एक दूसरे के नज़दीक आ जाती हैं।
तो जहाँ पर कन्वेक्शनल सेल के राइजिंग लिम्ब हैं, जहाँ पर कन्वेक्शनल सेल के राइजिंग लिम्ब है, वहाँ पर तो क्या होता है, प्लेट टूट जाती है। और जहाँ पर कन्वेक्शनल सेल के डिसेंडिंग लिम्ब है, नीचे उतरते हुए, वहाँ पर दो प्लेटें आकर एक दूसरे में मिल जाती हैं आपकी। तो आर्थर होम्स ने महाद्वीपों के विस्थापन के लिए जो ड्राइविंग मैकेनिज्म बताया था, वह मेंटल के नीचे जो ये संवहन धाराएं हैं यही हैं और इनके कारण ही महाद्वीपों का विस्थापन हो रहा है आपका। ये थी आपकी convectional current theory जो आर्थर होम्स ने 1928-29 में प्रस्तुत की थी। तो इसके आधार पर ही उन्होंने महाद्वीपीय विस्थापन सिद्धांत को सिद्ध करने का प्रयास किया था कि महाद्वीपों में विस्थापन हो रहा है और उसके संबंधित जो बल थे उनकी बजाय जो convectional current है, जो संवहन धाराएं हैं, उन्हीं के कारण महाद्वीपों का विस्थापन होता है आपका। देखिए एक वीडियो के द्वारा देखते हैं। देखिए नीचे से ऊपर की तरफ ये मूव हो रहा है आपका, देखिए ऐसे जाकर और इस तरह से ये मूव कर रहे हैं सेल, ये इस तरफ से इस तरफ कर रहा है मूव। तो देखिए पूरे के पूरे अलग-अलग सेल बन रहे हैं आपके। तो जहाँ पर ऊपर से ये इस तरफ जा रहा है, ये इस तरफ जा रहा है, तो यहाँ पर प्रेशर डालेंगे और प्रेशर यहाँ पर पड़ेगा तो क्या करेगा, इस भाग को ये तोड़ देगा। उसके बाद अगर ये इस तरफ जा रहा है और ये टुकड़ा इस, इस तरफ जा रहा है सेल, तो ये वाला भाग इसको इस तरफ खींचेगा, ये वाला इस तरफ। दूसरा जहाँ पर ये नीचे जा रहा है, अगर साइड में कोई दूसरा टुकड़ा आता है ऐसे, ये भाग नीचे जा रहा है, दूसरी तरफ से भी नीचे, तो दो प्लेटों को एक दूसरे के पास लेकर आएगा। देखिए ये एक प्लेट है और ये एक है। तो ये थी आपकी convectional current theory. नेक्स्ट पढ़ते हैं mapping of the ocean floor, महासागरीय अधस्थल का मानचित्रण। तो जो आपकी महासागरीय कटक है उसकी बनावट और उसके आकार पर किए गए गहन शोध यह स्पष्ट करते हैं कि महासागरों का जो अधस्थल है, महासागरों की जो तली है, वह एक विस्तृत मैदान नहीं है, बल्कि उसमें भी उच्चावच पाया जाता है। पहले वैज्ञानिक क्या सोचते थे कि जो आपके धरातल के ऊपर जो आकृतियाँ पाई जाती है, महासागरों में ऐसा कुछ नहीं है। महासागरों की तली बिल्कुल सपाट पाई जाती है, समतल पाई जाती है। लेकिन जब सेकंड वर्ल्ड वार हुआ था, वो हुआ था आपका एक सितंबर 1939 से टू सितंबर 1945 तक, उन्नीस सौ उनतालीस से 45। देखिए फर्स्ट हुआ था 1914 से 18 तक, दूसरा हुआ था उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 तक। तो जो सेकंड वर्ल्ड वार था उसमें सबमरीन का यूज किया गया था।
सबमरीन मतलब जो पानी के अंदर चलने वाले जहाज़, आप कह सकते हैं कि पानी के बिल्कुल अंदर चलने वाले, ऊपर चलने वाले नहीं, अंदर चलने वाले, वो सबमरीन थी, उनका प्रयोग किया गया था। तो जो वैसे तो आपके जो ज्योग्राफर थे, जो ओशनोग्राफर थे, वो ज़्यादा गहराई तक नहीं जा रहे थे, महासागरों के अंदर ज़्यादा गहराई थी, वहाँ तक नहीं जा पा रहे थे। तो उन्हें क्या मिल गया, समुद्र के अंदर जाने का रास्ता मिल गया सबमरीन की सहायता से। तो जो इन व्हीकल को ज्योग्राफर ने लगभग 1950 के लगभग यूज किया और वो समुद्रों के गहराई या तली में गए और वहाँ पर जो ज्योग्राफर थे उन्होंने देखा कि अलग-अलग लैंडफॉर्म पाए जाते हैं, अलग-अलग स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं। उन्होंने जैसा सोचा था कि महासागरों का तल जो सपाट होगा, लेकिन वहाँ पर ऐसा कुछ नहीं मिला, इसके बिल्कुल उल्टा मिला। वहाँ पर बहुत ज़्यादा लैंडफॉर्म पाई गई। आप कह सकते हैं जो स्थल भाग है, जो आपका धरातल के ऊपर का भाग है, इसके ऊपर जितनी स्थलाकृतियाँ, इनसे भी ज़्यादा ही मात्रा में वहाँ पर स्थलाकृतियाँ पाई गई। तो जो युद्धोत्तर काल के बाद महासागरीय तली की खोज अभियान ने महासागरीय उच्चावच संबंधी विस्तृत जानकारी प्रस्तुत की और यह दिखाया कि उसमें क्या-क्या पाई गई। जलमग्न पर्वतीय कटके हैं, गहरी खाइयाँ हैं और जो पराये महाद्वीपों के किनारों पर स्थित हैं। मध्य महासागरीय कटक ज्वालामुखी उद्गार के रूप में सबसे अधिक सक्रिय पाई गई। देखिए, जलमग्न पर्वतीय कटकें पाई गई, गहरी खाइयाँ पाई गई। मध्य महासागरीय कटक ज्वालामुखी उद्गार के रूप में सबसे अधिक सक्रिय पाई गई। महासागरीय क्रस्ट की चट्टानों की आयु पता करने के बाद यह पता चला कि महासागरीय क्रस्ट की चट्टानें महाद्वीपीय क्रस्ट की चट्टानों से नई हैं। इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है आपका कि जो महासागरों के अंदर की जो चट्टानें हैं वो महाद्वीपों की चट्टानों की अपेक्षा नई हैं, कि महासागरीय जो तली में चट्टानें वो नई हैं और महासागर महाद्वीपों वाली पुरानी है आपकी। महासागरीय कटक से दोनों तरफ की चट्टानें जो कटक से बराबर दूरी पर है, उनकी आयु और रचना में भी आश्चर्यजनक समानता पाई गई है। तो देखिए डायग्राम द्वारा देखते हैं। ये है आपका जो सी फ्लोर है, जो महासागरों की तली है। तो देखिए यहाँ से आगे जो ये वाला हिस्सा है आपका, ये वाला हिस्सा, ये है आपके महासागरों की तली। तो आप देख सकते हैं इसमें अधिकतर विभिन्नताएं पाई जाती है। तो जो महा, ये आपके ये हो गए कॉन्टिनेंट महाद्वीप, ये हो गया आपका ओशन।
तो जो महाद्वीपों के किनारे हैं यहाँ पर क्या पाई गई, गहरी गहरी खाइयाँ पाई गई हैं, किनारों पर गहरी गहरी खाइयाँ पाई गई। उसके बाद इसके अंदर अनेक प्रकार की स्थलाकृतियाँ, अनेक प्रकार की देखिए छोटी छोटी पर्वत श्रृंखलाएं पाई गई, कहीं पर बड़े बड़े पर्वत भी पाए गए हैं, उनकी जो चोटियाँ आपके ऊपर निकल आती हैं जिन्हें हम द्वीप भी कहा जाता है। उसके बाद महासागरों के बीच में ये वाली जो ये वाली पाई गई आपकी मिड ओशनिक रिज, मध्य महासागरीय कटके। तो जो मध्य महासागरीय कटके हैं यहाँ से लगातार क्या है, मैग्मा बाहर आता रहता है, और मैग्मा बाहर आएगा तो वो कहाँ बिछता रहता है, महासागरों की तली में बिछता रहता है। इस तरह से यहाँ पर ये बिछता रहता है आपका, ये इस तरफ। तो यहाँ पर क्या है, लगातार जो आपका ज्वालामुखी क्रिया होती रहती है, यहाँ से मैग्मा निकलता रहता है आपका। तो देखिए अब दूसरा क्वेश्चन बना था कि आयु का, कि जो महासागरीय तली की जो चट्टानें हैं उनकी आयु महाद्वीपीय तल, महाद्वीपों की जो चट्टानों से नई है या कम है। इसके पीछे रीजन क्या है ये देख लेते हैं। देखिए दो प्लेटें टकरा रही हैं, ये तो है आपकी ये वाली प्लेट, ये वाली है जो आपकी, ये वाली थी आपकी महासागरीय। उसके बाद यहाँ पर थी आपकी महाद्वीपों वाली प्लेट। ये कौन सी है, ये महाद्वीपों वाली प्लेट है आपकी, ये वाली भी महाद्वीपों वाली प्लेट है, ये ऐसे मूव कर रही है। तो देखिए ये जो मध्य महासागरीय कटके पाई जाती हैं, सॉरी ये जो ट्रेंचेज पाई जाती है, खाइयाँ पाई जाती हैं, यहाँ पर दो प्लेटें टकरा रही हैं आपकी। तो दो प्लेटें टकराने के कारण जो आपकी महासागरीय प्लेटें वो भारी होती हैं, जो महाद्वीपीय प्लेटें हैं वो आपकी हल्की होती हैं। तो जब भी दो प्लेटें टकराएंगी, जब एक दूसरे से आकर एक ये वाली प्लेट और ये दो दो प्लेटें टकराएंगी, तो जो हल्की होगी वो कहाँ उठेगी, वो तो ऊपर की तरफ उठेगी, और जो भारी होगी वो कहाँ जाएगी, वो नीचे की तरफ जाएगी। इसी तरह से यहाँ से ये आपकी महाद्वीप वाली है, महाद्वीप वाली ऊपर उठेगी और महासागर वाली नीचे की तरफ जाएगी। तो इसी कारण से यहाँ से जो चट्टानें थी इसके साथ साथ ये कहाँ जाएगी, दोबारा से अंदर चली जाती हैं, क्योंकि यहाँ से तो क्या होता है, यहाँ जाकर पिघल जाएंगी, यहाँ से मैग्मा बाहर आ रहा है कंटिन्यू, यहाँ आ रहा है, इस वाले हिस्से में बिछता जा रहा है, यहाँ पर एक तरफ बिछता जा रहा है, दूसरी तरफ यहाँ पर महासा महा जो महाद्वीप है उन वाली तो ऊपर उठ गई, महासागरों वाली नीचे जा रही है, ये तो यहाँ पर ख़त्म होता जा रहा है, ये ऊपर उठी हुई है। तो इसी कारण से, क्योंकि जो महासागरीय प्लेट है वो बार बार क्या होती जाती है, जो खाइयों के साथ साथ जहाँ पर प्लेटें टकरा रही हैं वो नीचे की तरफ जाकर दोबारा से पिघल जाती है, दोबारा से यहाँ पर ज्वालामुखी क्रिया होती है, इनके किनारे पर यहाँ पर पर्वतों का निर्माण कर देती है। तो इसी कारण से जो महासागरीय प्लेट है उसकी आयु महाद्वीपीय प्लेटों की तुलना में कम पाई जाती है आपकी।
तो नेक्स्ट है महासाग-, महासागरीय अधतल की बनावट। तो गहराई और उच्चावच के आधार पर महासागरीय तल को तीन प्रमुख भागों में विभाजित किया गया है। पहला है आपका महाद्वीपीय सीमा, कॉन्टिनेंटल मार्जिन्स, दूसरा है आपका वितलीय मैदान, अबसायल प्लेन, और तीसरा है आपका मध्य महासागरीय कटक, मिड ओसेनिक रिज। तो पढ़ते हैं हम पहले कॉन्टिनेंटल मार्जिन के बारे में। तो महाद्वीपीय किनारे और गहरे समुद्री बेसिन के बीच का भाग आपका क्या कहलाता है? कॉन्टिनेंटल मार्जिन कहलाता है। तो इसमें महाद्वीपीय मगन तट, महाद्वीपीय ढाल, महाद्वीपीय उभार और गहरी समुद्री खाइयों को शामिल किया जाता है। तो इसके अंदर क्या-क्या शामिल है? एक तो महाद्वीपीय जो मगन तट है हमारा, कॉन्टिनेंटल शेल्फ, दूसरा कॉन्टिनेंटल स्लोप, तीसरा कॉन्टिनेंटल राइज और फोर्थ है आपका जो डीप ओशनिक ट्रेंचीज है, गहरी समुद्री खाई है, इनको शामिल किया जाता है। तो ये वाला कितना भाग है, जो ये वाली खाई है इससे और ये वाला भाग, इस वाले भाग की हम बात कर रहे हैं। तो इसके अंदर ये पाई जाती है कि जो बिल्कुल प्लेन, बिल्कुल कम ढाल वाला भाग होता है उसे तो कहते हैं कॉन्टिनेंटल शेल्फ, महाद्वीपीय मगन तट। जब उसका थोड़ा सा ढाल बढ़ जाता है कि गहर जैसे जैसे समुद्र के अंदर जाते हैं गहराई बढ़ जाती है तो ढाल बढ़ जाएगा, तो वो कहलाएगा आपका कॉन्टिनेंटल स्लोप, महाद्वीपीय ढाल। और जब महाद्वीपीय मगन तट और ढाल के सहारे सहारे जो मलबा आता है वो सारा का सारा यहाँ पर इकट्ठा हो जाता है और यहाँ पर एक उभार नुमा आकृति बनती है, उसे ही कहा जाता है महाद्वीपीय उभार, कॉन्टिनेंटल राइज। उसके बाद नीचे जो गहरी समुद्री खाइयाँ पाई जाती हैं, क्योंकि दो प्लेटें टकरा रही हैं यहाँ पर, तो यहाँ पर बिल्कुल गहरी गहरी समुद्री खाइयाँ पाई जाती हैं आपकी, और यही कहलाती है डीप ओशनिक ट्रेंचीज। तो ये चारों पार्ट इसमें शामिल हैं आपके महाद्वीपीय सीमा में। तो महासागरों में महाद्वीपों के वितरण को समझने के लिए गहरी महा-, महासागरीय खाइयों का विशेष महत्वपूर्ण स्थान है, क्योंकि जो महासागरों और महाद्वीपों का जो वितरण है उसको समझने के लिए इन गहरी समुद्री खाइयों का मुख्य रोल है। ये थी आपकी कॉन्टिनेंटल मार्जिन। तो कॉन्टिनेंटल मार्जिन कौन सा भाग हुआ आपका, क्योंकि इस खाई के आगे वाला भाग है वो क्या हो जाएगा आपका अपसायल प्लेन या वितलीय मैदान के रूप में शुरू हो जाता है। तो इस खाई और महाद्वीपों के बीच का भाग क्या कहलाता है, कॉन्टिनेंटल मार्जिन कहलाता है। कि इस खाई तक आपके महाद्वीपों की सीमा होती है, कॉन्टिनेंट की सीमा होती है, उसके बाद आपके महासागरों की सीमा शुरू होती है।
दूसरा है आपका वितलीय मैदान, अबसायल प्लेन। तो अबसायल प्लेन की बात करते हैं। यह विस्तृत मैदान महाद्वीपीय सीमा और मध्य महासागरीय कटकों के बीच में पाया जाता है। तो यहाँ तक तो यहाँ तक तो आपका था कॉन्टिनेंटल मार्जिन था, महाद्वीपीय सीमा थी, और ये है आपकी मिड ओसेनिक रिज, मध्य महासागरीय कटक। इसके बीच वाला ये वाला जो भाग है, ये वाला क्या कहलाता है? ये कहलाता है आपका अबसायल प्लेन। इसे गंभीर सागरीय मैदान भी कहा जाता है। यह मैदान वह क्षेत्र है जहां महाद्वीपों से बहाकर लाए गए अवसाद इनके तटों से दूर इस मैदान में जमा हो जाते हैं। देखिए कुछ कुछ जो भाग है वो तो यहाँ पर जमा हो गया था आपका, कुछ वाला थोड़ा थोड़ा भाग तो यहाँ जमा, उसके बाद जो बहुत अधिक गहन मिट्टी के कण होते हैं, बिल्कुल छोटे होते हैं, वो क्या पानी में घुल जाते हैं और वो सारे के सारे इस वाले एरिया में जाकर जमा हो जाते हैं। महासागरों के तल का अधिकांश भाग लगभग 75 से 77 परसेंट तक इसी जो वितलीय मैदान से घिरा हुआ है। तो वास्तव में यह मैदान क्या है, बिल्कुल समतल नहीं है। इसके ऊपर अलग-अलग प्रकार की स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं। कहीं पर ऊंचे-ऊंचे कटक अथवा पठार पाए जाएंगे, कहीं पर आप देखोगे द्वीप भी पाए जाएंगे, कहीं पर ग्योट्स भी पाए जाती हैं, अलग-अलग स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं। लेकिन इनके ढाल इतने कम होते हैं कि इनको आंखों से देखना कठिन होता है, कि आसानी से हम जाकर पता नहीं लग लगा, क्योंकि ढाल बिल्कुल मंद होता है महासागरों के अंदर। तो ये था आपका वितलीय मैदान, अबसायल प्लेन। तीसरा आता है हमारी मिड ओसेनिक रिज, मध्य महासागरीय कटक। तो देखिए हमने तीन चीज़ें पढ़ी हैं, यहाँ से लेकर और इस खाई तक का भाग, इसे तो हमने कहा था कॉन्टिनेंटल मार्जिन, महाद्वीपीय सीमा। उसके बाद इस खाई से लेकर और इस मध्य महासागरीय कटक तक का भाग, दोनों तरफ सेम है आपके, ये ये तो था कॉन्टिनेंटल मार्जिन। उसके बाद मध्य महासागरीय कटक से लेकर और इस खाई तक का भाग, ये वाला कहलाया था आपका अबसायल प्लेन, वितलीय मैदान। उसके बाद तीसरा जो भाग है उसकी बात करें, अब बात करेंगे इस वाले बीच वाले भाग की, मध्य महासागरीय कटक की। तो जो मध्य महासागरीय आप नीचे देख सकते हैं, दो प्लेटें हैं, वो एक दूसरे से अलग हो रही हैं। यहाँ पर ये प्लेट इस तरफ जा रही है, ये प्लेट इस तरफ जा रही है। अगर दोनों क्या हो गया, कन्वेक्शन सेल इसको तो इस तरफ खींच रही हैं, इसको इस तरफ खींच रही हैं, तो कौन सी राइजिंग लिम्ब हो गई, ऊपर उठती हुई, तो क्या करेगी, ये क्रस्ट भाग को इसको इस तरफ खींचेगा और इसको इस तरफ खींचेगा। यहाँ पर प्रेशर पड़ेगा तो क्या हो जाएगा, यहाँ से आपकी क्रस्ट टूट जाएगी और क्रस्ट टूट जाएगी जो नीचे से जो पिघली हुई चट्टानें हैं, जो मैग्मा है, वो कहाँ आ जाएगा, ऊपर आकर इस स्थान पर निकलना शुरू कर देगा और यहाँ से निकलकर इस तरफ फैलेगा और इस तरफ फैलना ऐसे शुरू कर देगा आपका। तो जो आपकी मध्य महासागरीय कटकें हैं वो आपकी प्लेटों की बाउंड्रीज होती है, प्लेटों की सीमा होती है लगभग। तो महासागरों के फर्श पर पाई जाने वाली मध्य महासागरीय कटक सैकड़ों किलोमीटर लंबी और चौड़ी पर्वतों की एक श्रृंखला है। तो महासागरीय जल में डूबी हुई यह पृथ्वी के धरातल पर पाई जाने वाली सबसे लंबी श्रृंखलाओं में से एक है कि जो महासागरों के अंदर डूबी हुई है। इन कटकों के शिखर पर रिफ्ट घाटी, एक प्रभावित पठार आदि विशेष स्थलाकृतियाँ पाई जाती हैं। इस कटक के मध्यवर्ती भाग में स्थित द्रोणी वास्तव में क्या है, सक्रिय ज्वालामुखी का क्षेत्र है और जिसमें से लगातार लावा बाहर आता रहता है। कि यहाँ पर दो प्लेटें, ये प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, ये प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, ये प्लेट इस तरफ मूव कर रही है, ये पिंगली यहाँ पर ये प्रेशर डाल रहा है तो ये टूट गई और यहाँ से ये मैग्मा कंटिन्यू बाहर आता रहता है। तो ये क्या है, ये आपके एक्टिव जो वोल्केनो है, सक्रिय ज्वालामुखी के क्षेत्र और जिनमें से लावा लगातार बाहर निकलता रहता है आपका। तो ये था आपका महासागरीय स्थल की बनावट, कैसे इनकी बनावट है। नेक्स्ट पढ़ते हैं भूकंप और ज्वालामुखियों का वितरण। हम तो एक ये हमारा एक चित्र दिया गया है, इसकी सहायता से पढ़ते हैं। देखिए अलग-अलग क्षेत्र दिखाए गए, कहीं पर डॉट है, कहीं पर डार्क डॉट है, कहीं पर शेडिंग दी गई है, अलग-अलग दिखाया गया है। तो सबसे पहले बात करते हैं भूकंपीय क्षेत्रों की। तो अटलांटिक महासागर देखते हैं। अटलांटिक देखिए ये वाला है हमारा, जो ये वाला क्षेत्र है, जो ये वाला है, ये वाला है हमारा प्रशांत महासागर, ये वाला है प्रशांत। उसके बाद जो ये वाला है ये वाला है हमारा अटलांटिक महासागर, जो ये वाला है इंडिया के नीचे वाला, ये वाला है हमारा हिंद या इंडियन ओशन। तो अब बात करते हैं, तो जो अटलांटिक महासागर है ये वाला, इस वाले क्षेत्र की बात कर रहे हैं, ये वाला है। तो जो अटलांटिक महासागर के मध्यवर्ती भाग में बीचों बीच आपको यहाँ पर देखिए डॉट दिखाई दे रहे हैं इस तरह से फैले हुए। मध्यवर्ती भाग में तटरेखा के लगभग समांतर की, जैसे तटों में मुंह मोड़ आ रहा है वैसे ही इस डॉटेड वाली लाइन में भी मोड़ आ रहा है। तो जो तटरेखा के समांतर है ये वाली बीच में तटरेखा के समांतर एक बिंदु रेखा देखी जाती है। यह जो बिंदु रेखा है आगे चलकर आप देखोगे जो अफ्रीका के पश्चिम में यहाँ से क्या होता है दो भागों में टूट जाती है और इसका एक टुकड़ा किस तरफ चला जाता है, एक चला जाता है आपका इंडियन ओशन हिंद महासागर की तरफ चला जाता है। उसके बाद जो भारतीय महाद्वीप से थोड़ा दक्षिण में यह दो भागों में टूट जाती है आपकी, जिसकी एक शाखा कहाँ चली जाती है, टूटकर एक शाखा तो चली जाती है आपके पूर्वी अफ्रीका की तरफ और दूसरी शाखा कहाँ चली जाती है, ये ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण से होती हुई आपकी प्रशांत महासागर में ऐसी ही एक दूसरी श्रृंखला में जाकर मिल जाती है। देखिए दोबारा देखते हैं कि जो अटलांटिक महासागर है आपका, अटलांटिक महासागर की तटरेखा के समांतर समांतर एक ऐसी ही बिंदु नुमा रेखा पाई जाती है जो आगे जो अफ्रीका है उसके दक्षिण में कहाँ चली जाती है आपके हिंद महासागर में चली जाती है। हिंद महासागर में दो टुकड़ों में टूट जाएगी, एक तो चली जाएगी आपके पूर्वी अफ्रीका की तरफ और दूसरी चली जाती है आपकी ऑस्ट्रेलिया के दक्षिण से होती हुई प्रशांत महासागर में आगे जाकर मिल जाती है। तो आप पाएंगे कि यह जो बिंदु रेखा है मध्य महासागरीय कटकों के समरूप है, कि जो महासागरों के बीच में जो मध्य महासागरीय कटके जो श्रृंखला पाई जाती है पर्वतनुमा, उसके साथ साथ ही यह श्रृंखला ये लाइन चलती है। तो ये था आपका पहला भूकंपीय क्षेत्र। अब दूसरे भूकंपीय क्षेत्र की बात करें हम तो दूसरा जो शेड दिखाई गई है, ये, ये जो अलग-अलग कलर की ये वाली जो शेड दी गई है, ये हो गई, यहाँ पर ये वाली हो गई, तो जो आपकी ये है, ये है भूकंपीय संकेंद्रण का दूसरा क्षेत्र जो शेडेड बेल्ट के रूप से दिखाया गया है। इसमें जो अल्पाइन हिमालय श्रेणियाँ आ गई, अल्पाइन मतलब हिमालय के साथ, जैसे यहाँ पर आपका हिमालय हो गया, यहाँ पर आपका रॉकीज हो गया, ये आपका एंडीज हो गया, कि जो हिमालय की उत्पत्ति थी उसी समय इनकी भी उत्पत्ति हुई थी। तो इन वाले क्षेत्र हैं ये, तो यहाँ भी ये भी आपके भूकंप क्षेत्र हैं।
तो सामान्यतः जो मध्य महासागरीय कटकों के क्षेत्र में भूकंप के उद्गम केंद्र की जो महासागरों के अंदर जो कटक पाई जाती हैं उनके जो भूकंप के केंद्र हैं वो आपके कम गहराई पर होते हैं, कि बिल्कुल ऊपर वाले क्षेत्रों में ही भूकंप आ जाते हैं। लेकिन जो आपके महासागरीय जो सॉरी जो आपके पर्वत श्रृंखलाओं वाली मेखला है, यहाँ पर जो भूकंप के केंद्र कहाँ हैं, अधिक गहराई पर पाए जाते हैं। तो ज्वालामुखी मानचित्र भी इसी का अनुसरण करते हैं कि जहाँ पर भूकंप आते हैं, भूकंप वहीं से आपकी ज्वालामुखी क्रिया भी होती रहती है। तो भूकंप और ज्वालामुखी, क्योंकि जो मध्य महासागरीय कटक है इसके सहारे सहारे ही आपकी ज्वालामुखी क्रिया भी होती रहती है, क्योंकि प्लेटों के किनारे हैं, नीचे से मैग्मा बाहर आता रहता है, तो आपके ज्वालामुखी भी इन्हीं क्षेत्रों में पाए जाते हैं। तो प्रशांत महासागर के किनारों को सक्रिय ज्वालामुखी, तो देखोगे आप ये प्रशांत महासागर के किनारे यहाँ पर सबसे ज़्यादा आपको डॉटेड लाइन दिखाई दे रही है, ये वाले देखिए यहाँ पर। तो प्रशांत महासागर के जो किनारे हैं वहाँ पर क्या है आपका सक्रिय ज्वालामुखी के सबसे ज़्यादा क्षेत्र पाए जाते हैं। चारों ओर फैले होने के कारण इसे कहा जाता है रिंग ऑफ फायर। तो इस वाले क्षेत्र को क्या कहा जाता है, ये चारों ओर फैला हुआ है, इसे कहा जाता है रिंग ऑफ फायर। कि जो प्रशांत महासागर इसके चारों ओर जो ज्वालामुखी क्षेत्र फैले हुए हैं इन्हें ही क्या नाम दिया जाता है, रिंग ऑफ फायर का नाम दिया जाता है। ये था आपका भूकंप और ज्वालामुखियों का वितरण। तो इस वाले पार्ट में हम यहीं तक पढ़ते हैं। नेक्स्ट हम पढ़ेंगे सी फ्लोर स्प्रेडिंग थ्योरी, सागरीय स्थल का विस्तार, Continental Drift Theory. तो आशा है आपको अच्छे से समझ में आया होगा। तो जल्दी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ, तब तक के लिए थैंक यू।